आप इस तरह से screen sever सेटिंग किस तरह से करेंगे अपने नाम का इंट्रो जैसे, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप सेटिंग करेंगे Windows 7 में। बहुत ही आसान तरीके से हम आपको बताते हैं। आप कहीं पर भी स्क्रीन पर, ठीक है, राइट बटन माउस का क्लिक करेंगे और नीचे पर्सनलाइजेशन पर आप क्लिक करेंगे। देखिए जो ऑप्शन है पर्सनलाइजेशन का, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें बहुत सारे सेटिंग्स और ऑप्शंस नज़र आएंगे, लेकिन कहीं क्लिक नहीं करना है। नीचे जो ऑप्शन देख रहा है screen sever का, ठीक है, यहाँ इस तरह से क्लोज वाले ऑप्शन से, तो यहाँ पर screen sever पर आपको क्लिक करना होगा। विंडो 10 के लिए हम अगले वीडियो में बता देंगे किस तरह से सेटिंग करना होगा विंडो 10 में, ठीक है। तो फिलहाल Windows 7 के लिए है screen sever setting में आपको इस तरह से डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसे हम क्लोज कर देते हैं और देखिए यहाँ दे रहा है screen sever, ठीक है, नॉन जो लिखा हुआ है यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको नज़र आएंगे, ठीक है। टेक्स्ट थ्री डी वाला आप सेट कर सकते हैं तो आपका नाम घूमकर दिखाई देगा, और ब्लैंक करेंगे तो कुछ भी नहीं दिखाई देगा। और यहाँ पर बबल करेंगे तो आपका screen sever पर बबल उड़ता हुआ इस तरह से नज़र आएगा जैसे, ठीक है। और यहाँ पर मॉडिफाई करेंगे तो कुछ भी नहीं दिखेगा, इस तरह से जो पिक्चर्स चलता हुआ नज़र आएगा, ठीक है, लाइनिंग, ठीक है। और यहाँ पर आता है फ़ोटो, यानी कि आप यहाँ अपना फ़ोटो लगा सकते हैं। और यहाँ रिबन्स, यहाँ इस तरह से रिबन्स उड़ता हुआ नज़र आएगा। तो हम थ्री डी टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर यहाँ जो वेट है यहाँ पर एक कर दीजिएगा और इसे ऑप्शन पर मिनट पर क्लिक कर देंगे, ठीक है, चेक कर देंगे। और सेटिंग में आते हैं, सेटिंग में यहाँ जो ऊपर वाला है टाइम, आप लगाना चाहते हैं नाम की जगह टाइम लगा सकते हैं। और कस्टमाइज टेक्स्ट पर लगाना चाहते हैं तो अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं। और नीचे चूज फॉन्ट में जो फॉन्ट आपको चूज करना है, जो जिस फॉन्ट में आपको लिखना है, यहाँ से आप फॉन्ट यूज कर सकते हैं, ठीक है। मैंने कोई एक ले लिया, ठीक है। यहाँ नॉन है, यहाँ से स्पिन करेंगे, ठीक है। स्पिन क्लिक करने के बाद यहाँ से स्लो फास्ट टेक्स्ट यूजर जो भी कलर आपको करना होता है आप अपने हिसाब से ठीक क्लिक करके और ओके प्रेस कर दीजिएगा। और प्रीव्यू हम आपको दिखा दे रहे हैं कि सेटिंग करने के बाद किस तरह से चलेगा, कुछ इस तरह से चलेगा आपका screen sever होने पर, ठीक है। तो इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। मान लीजिए हमको ये टेक्स्ट नहीं रखना है, चूज फॉन्ट में जाते हैं, हम अलग फॉन्ट चूज कर लेते हैं, कुछ ये वाला, ठीक है। और ओके प्रेस करते हैं, ओके प्रेस यहाँ भी करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्रीव्यू पर देखते हैं कि कैसा हमारा आएगा, ठीक है। screen sever जब स्क्रीन का टाइम ऑफ होने पर अपने आप ये चलने लगेगा, ठीक है, जो कि देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर इसे क्लिक करके अप्लाई कर देते हैं। अप्लाई करने के बाद ओके प्रेस कर देते हैं। जैसे ही आपका स्क्रीन टाइम आउट होता है तो अपने आप ये घूमने लगेगा। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।